हेलो फ्रेंड्स, आज हम एस पी थ्री डी संकरण का अध्ययन करेंगे। इससे पहले हमने S P, S P two, S P three hybridization देखा है पिछले वाले टॉपिक में। तो इसमें आज एस पी थ्री डी संकरण का अध्ययन करेंगे। जैसे हम पहले बता चुके उसी तरह से इसमें भी क्या होता है कि इस संरचना में तीन समान भूमध्यी बंध तथा दो लंबवत अक्षीय बंध होते हैं। तीन तो तल में होते हैं और दो लंबवत बंध पाए जाते हैं। फलस्वरूप अणु की जो ज्यामिति होती है वो त्रिभुजीय द्विपिरामिडल होती है, ट्राई एंगल बाइपिरामिडल शेप हो जाती है इसके अंदर एस पी थ्री डी संकरण में। इसका एग्जाम्पल सबसे अच्छा है पी सी एल फाइव में पाया जाता है ये। किंतु एकाक इलेक्ट्रॉन युग्मों की उपस्थिति से इनकी ज्यामिति विकृत हो जाती है। फलस्वरूप उदाहरण स्वरूप हम इसको यूँ ले सकते हैं कि इसके जो एस एफ फोर है इसका एग्जाम्पल लेते हैं। एस एफ फोर में सल्फर का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास हम देखते हैं। सल्फर का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास हम जानते हैं कि जो आउटर ऑर्बिटल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है उसका वह है three S two, three P X में टू, थ्री पी वाई में वन, थ्री पी जेड में वन और थ्री डी जीरो, यानी कि three S two, three P four, ये होता है आउटर ऑर्बिटल एस का। तो पी एक्स के अंदर तो दो इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं, पी वाई में वन और पी जेड में वन, थ्री डी में कोई इलेक्ट्रॉन नहीं होता और थ्री एस में दो इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो अब इसमें किस प्रकार से <coughs> होता है ये हम देखते हैं। तो फोर फ्लोरीन के साथ बंध बनाने के लिए सल्फर के पी कक्षक से इलेक्ट्रॉन उत्तेजित होकर डी में आ जाएगा, यानी कि थ्री पी से इलेक्ट्रॉन थ्री डी में चला जाएगा। इस प्रकार सल्फर के पूर्ण पूरी थ्री एस कक्षक तथा फोर अर्धपूरी three P X, three P Y, three P Z कक्षक तथा थ्री डी जेड स्क्वायर कक्षक संकरित होकर के एस पी थ्री डी संकरित कक्षक बनाते हैं। क्योंकि यहाँ हमने इसका इलेक्ट्रॉन विन्यास देखा तो हमने देखा कि इसके पास में दो ही युग्मित इलेक्ट्रॉन है, जबकि सल्फर चार फ्लोरीन से बॉन्ड बना रही तो चार युग्मित इलेक्ट्रॉन की आवश्यकता इसको पड़ेगी। इसलिए इसके बाद में एक बार उत्तेजित होगा, उत्तेजित के अंदर क्या होता है कि थ्री पी एक्स में जो इलेक्ट्रॉन था वो थ्री डी में चला जाएगा। ये उत्तेजित हो इसके पास में चार जो इलेक्ट्रॉन है चाहिए वो इसको कंप्लीट हो जाते हैं। थ्री एस के पास जो दो इलेक्ट्रॉन है वो उसमें दोनों लोन पेयर के रूप में ही रहेंगे और ये एस पी थ्री डी संकरित कक्षक बनेंगे, जिनमें हम देखते हैं <clears throat> कि चार तो अर्धपूरित होंगे और एक कक्षक लोन पेयर इलेक्ट्रॉन के साथ में होगा। तो इसमें चार एस थ्री डी संकरित कक्षक जो अर्धपूरित होते हैं उनके साथ चार फ्लोरीन सिग्मा बंध का निर्माण करते हैं।
एवं एक एस पी थ्री डी कक्षक में एकाकी इलेक्ट्रॉन युग्म उपस्थित होता है। ये एकाकी इलेक्ट्रॉन युग्म भूमध्यीय कक्षकों में उपस्थित होता है क्योंकि इस स्थिति में अणु कम से कम प्रतिकर्षण का अनुभव करता है, यानी लोन पेयर इलेक्ट्रॉन वहाँ रहना पसंद करता है जहाँ पर उसको मिनिमम प्रतिकर्षण मिले। एकाकी इलेक्ट्रॉन युग्म की उपस्थिति के कारण इसका आकार विकृत त्रिभुजीय द्विपिरामिडल डिस्टॉर्टेड ट्राइगोनल बाइपिरामिडल या कह सकते हैं डिस्टॉर्टेड टेट्राहेड्रल शेप इसकी बन जाएगी। रियल में क्या होती है, विकृत त्रिभुजीय द्विपिरामिडल शेप इसकी बनती है। T E C L four भी इसी का अन्य एग्जाम्पल है। सल्फर की निम्न अवस्था में जब हम देखते हैं तो यह देखा हमने थ्री एस में दो इलेक्ट्रॉन हैं, थ्री पी के अंदर पी एक्स में दो हैं, पी वाई और पी जेड में एक एक इलेक्ट्रॉन है और थ्री डी में कोई इलेक्ट्रॉन नहीं है। जब एक थ्री पी इलेक्ट्रॉन की थ्री डी कक्षा में क्रमोन्नत किया तो इसमें एक जो इलेक्ट्रॉन है वो थ्री पी से थ्री डी के अंदर जाता है। इस प्रकार से इसमें चार अयुग्मित इलेक्ट्रॉन हो जाते हैं। चार अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों में हम देखते हैं कि फ्लोरी फ्लोरीन से बॉन्ड बनाएँगे और सल्फर की उत्तेजित अवस्था हो गई है और थ्री एस में दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होंगे। फिर सल्फर की संकरण अवस्था को हम देखते हैं तो एस पी थ्री डी यानी कि ये पाँच संकरित कक्षक हैं। पाँच संकरित कक्षकों में से जो चार संकरित कक्षक हैं उनमें तो एक एक इलेक्ट्रॉन है, एक संकरित कक्षक है उसमें दो इलेक्ट्रॉन हैं। तो इस प्रकार से <coughs> इसमें टोटल जो होंगे वो छः इलेक्ट्रॉन होते हैं, लेकिन एक लोन पेयर के रूप में होता है, चार एक एक होते हैं और चार जो एक एक होते हैं वो फ्लोरीन के साथ में सिग्मा बॉन्ड बनाने का कार्य करते हैं। तो इस प्रकार हम देखते हैं कि यही पोजीशन आगे देखेंगे हम। जैसे सल्फर की एस पी थ्री डी संकरण अवस्था यहाँ देखी तो एस पी थ्री डी में देख रहे हैं हम, एक में दो इलेक्ट्रॉन है और बाकी में एक एक इलेक्ट्रॉन है और दूसरा इलेक्ट्रॉन फ्लोरीन जो परमाणु है उससे आ रहा है, जो सिग्मा बॉन्ड का निर्माण कर रहे हैं। एक इलेक्ट्रॉन फ्लोरीन से, एक एस पी थ्री डी संकरण कक्षक से। और इसकी जब शेप देखते हैं तो हमने यहाँ देखा shape sulphur S F four की कि सल्फर है और इसकी जो तल में है वो दो तो फ्लोरीन परमाणु जुड़े हुए हैं और एक लोन पेयर, और इसके अक्ष में ऊपर और नीचे फ्लोरीन परमाणु है। तो ये इसका शेप होता है विकृत ट्राइगोनल पिरामिडल यानी डिस्टॉर्टेड ट्राइगोनल बाइपिरामिडल शेप होती है, या कह सकते हैं विकृत त्रिकोणीय द्विपिरामिडल शेप हो गई। तो एस एफ फोर का ऊर्जा आरेख और एस एफ फोर की विकृत त्रिभुजीय पिरामिडल शेप इसमें हमें दिखाई देती है। इसी प्रकार से हम एक दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे C L F three. C L F three में क्या केंद्रीय परमाणु क्लोरीन का इलेक्ट्रॉन विन्यास इस प्रकार होगा, यानी कि क्लोरीन का इलेक्ट्रॉन विन्यास होता है one S two, two S two, two P six, ये आंतरिक हो गया, बाह्य three S two, three P five और थ्री डी ज़ीरो। तो क्लोरीन में इस प्रकार से क्लोरीन तीन फ्लोरीन से जुड़ेगा। तीन फ्लोरीन से जुड़ने के लिए हम जब इसका स्ट्रक्चर को देखते हैं तो ये पाते हैं कि इसके अंदर एस पी थ्री डी संकरण होता है, जिसको हम निम्न प्रकार से समझा सकते हैं। जैसे इसके थ्री एस में दो इलेक्ट्रॉन हैं, थ्री पी के पास में P X, P Y, P Z, P X और पी वाई के पास में दो दो इलेक्ट्रॉन हैं, पी जेड के पास में एक इलेक्ट्रॉन है। तो इस प्रकार इसके पास में जो अयुग्मित इलेक्ट्रॉन सामान्य स्थिति या निम्न अवस्था कहते हैं जिसको निम्नतम अवस्था है, उसमें इसके पास एक ही अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, अयुग्मित इलेक्ट्रॉन एक है। तो इस प्रकार ये एक ही बंध बना सकता है, लेकिन इसके पास में तो तीन बंध बने हुए हैं फ्लोरीन से, इसलिए ये एक इलेक्ट्रॉन को उत्तेजित अवस्था में थ्री पी से थ्री डी में ले जाएगा। तो ये पोजीशन इसमें बनती है कि एक थ्री पी इलेक्ट्रॉन की थ्री डी कक्षा में क्रमोन्नत होती है। तो इस प्रकार इसमें जो स्ट्रक्चर बनता है, थ्री एस में दो इलेक्ट्रॉन हो गए, थ्री पी में पी एक्स में दो, पी वाई में एक, पी जेड में एक और थ्री डी के एक में एक इलेक्ट्रॉन हो गया। इस प्रकार इसमें टोटल अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों की संख्या हो गई तीन, और तीन ही हमें आवश्यकता थी। तो इस प्रकार इसमें जो संकरण बन रहा है वो बन रहा है एक एस कक्षक, तीन पी कक्षक, एक डी कक्षक, टोटल हो गए एस पी थ्री डी संकरण। यह है क्लोरीन की उत्तेजित अवस्था। अब इसमें क्लोरीन की संकरण अवस्था को देखते हैं तो चार थ्री डी तो रह जाते हैं खाली, और बाकी के जो हैं उसमें हम देख रहे हैं कि एस पी थ्री डी संकरित कक्षक हैं। इसमें से तीन तो ऐसे हैं जिसके अंदर एक एक अयुग्मित इलेक्ट्रॉन है, दो ऐसे हैं जिसमें युग्मित इलेक्ट्रॉन है। तो जो सिग्मा बॉन्ड बनाने के लिए हैं एस पी थ्री डी जो एक एक इलेक्ट्रॉन वाले संकरित कक्षक है वो पार्टिसिपेट करेंगे, और बाकी जो दूसरे हैं उसमें लोन पेयर जो इलेक्ट्रॉन है वो ऐसे कैसे रहेंगे। तो इस स्थिति में हम देखते हैं आगे कि इस प्रकार निर्मित पांच एस पी थ्री डी कक्षकों में से दो कक्षकों में एक एक इलेक्ट्रॉन युग्म उपस्थित होते हैं तथा तीन कक्षक तीन फ्लोरीन के साथ में मिलकर के तीन सिग्मा बंधों का निर्माण करते हैं। अब स्थायित्व प्राप्त करने के लिए दोनों एक एक इलेक्ट्रॉन युग्म भूमध्य कक्षकों के उपस्थित होते हैं। फलस्वरूप सी एल एफ थ्री की आणविक संरचना बंध कोण की विकृति के साथ ये मुड़े हुए भी होते हैं आकृति में, जिसमें फ्लोरीन क्लोरीन एफ यानी एफ सी एल एफ जो बंद कोण होता है वो एट्टी सेवन पॉइंट छः डिग्री का हो जाता है। तो यहाँ हम देख रहे हैं क्लोरीन की एस थ्री डी संकीर्ण अवस्था है, यहाँ पर थ्री डी असंकरित कक्षक हैं चार, नीचे एस पी थ्री डी संकरित कक्षक में दो हैं जिनमें ए लोन पेयर इलेक्ट्रॉन्स हैं, यानी कि युग्मित इलेक्ट्रॉन है, और तीन ऐसे हैं जिनमें कि एक एक इलेक्ट्रॉन है और दूसरा इलेक्ट्रॉन फ्लोरीन परमाणु से आ रहा है। इस प्रकार मिलकर के वो एक फ्लोरीन से एक संकरित कक्षक से तो सिग्मा बॉन्ड का निर्माण करता है। जब इसकी हम शेप को देखते हैं तो हम पाते हैं, जो शेप इसकी देखेंगे तो पाएँगे कि क्लोरीन किस प्रकार से तीन फ्लोरीन जुड़े हैं और जो लोन पेयर हैं दोनों तल में हैं, एक फ्लोरीन के साथ में और दो क्लोरीन ऊपर नीचे, और बॉन्ड एंगल जो बन रहा है fluorine chlorine fluorine F C L F वो eighty seven point six degree का है। तो ये सारा स्ट्रक्चर हमें दिखाई दे रहा है। तो इस प्रकार से हम सी एल एफ थ्री का निर्माण, सी एल एफ थ्री की आणविक संरचना, इसके बारे में अध्ययन किया। तो इस प्रकार हम पाते हैं कि एस पी थ्री डी संकरण के और भी बहुत सारे एग्जाम्पल हम इससे समझ सकते हैं। तो इसमें बस यही है कि किस प्रकार से इसमें बॉन्ड बना, कितने इलेक्ट्रॉन उत्तेजित करने हैं, कितनों की आवश्यकता है, और उस हिसाब से हम उसको एक्साइटेड स्टेज में ले जाएँगे, जो केंद्रीय परमाणु है उसी के साथ में जुड़े हुए परमाणु, फिर उसका स्ट्रक्चर देखेंगे। धन्यवाद।